इस दुनिया में बहुत से से लोग हैं जिनसे आप कभी नहीं बिढ़ना चाहेंगे जिन्रों ने अपनी पूरी जुनगी खुद को शक्तिशाली बनाने में लगा दिया है जो कि दुनिया के सबसे एक्स्ट्रीम लोग माने जाते हैं और आप कितने भी तेज़ों मगरी लोगों से बिढ़ने की गलतिया अभी सपने में भी नहीं करेंगे और इन लोग को वक आउट करते हुए देखकर आपका अंदर का एड्रेनिल भी तेज़ी से दोड़ने लगेगा तो बिना देर के आईये मिलते हैं लोगों से और वीडियो ही स्टार्ट करते हैं सेरगी ये बाद कोई नहीं जानता कि सेरगी के दिमाग में चीज़े करने का शौक कहां से आता है जिसे देखकर लोग दांतों तले उंगलिया दबा देते हैं जिन्होंने कुछ स्टन किया जैसे की एक स्टन की ट्रेन को खीचना अपने शरीर में बदी मोटी मोटी चेंज को अपनी मसल की तागा से तोड़ना और इतना ही नहीं सेरगी अपने हातों की तागा से दो प्लेंस को टेक आफ करने से भी रोग डेते हैं जिसमें प्लें इंच भर भी हिल नहीं पाते हैं लेकिन सेरगी को देखतर ऐसा लगता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जो वो ना कर बाए कजागिस्तान के रहने वाले सेरगी जो कि एक स्यूपर हुमन है जो कि सब कुछ हो पाया उनकी शरीर को ठका देने वाली ट्रेनिंग और कभी नहार माने वाले एट्यूट की वज़े से जिनके नाम इस वक चार वर्ल्ड रिकॉर्ड है जो कि सेरगी मानते हैं उन्होंने इतिफाक से ही बना दिये थे जो कि सुनने में एक मजाग जैसा लग सकता है क्योंकि बहुत से अथलीटिन रिकॉर्ड को बनाने में अपनी पूरी जिनकी लगा देते हैं मीना रागवन इडियन मार्शल आर्ट कैलरी पेउट टू जो कि दुनिया की सबसे पुरानी मार्शल आर्ट है जो कि माना जाता है 1300 से 2300 साल पुरानी है जिसे भगवान पर शुराम द्वारा शुरू किया गया था 78 साल की मीना रागवन जो कि एक मार्शल आर्टिस्ट है और एक गुरू है जो कि अपने स्कूल में बच्चों को कलरी पेउट टू सिखाती है मीना ने 20 साल की उमर में इस ट्रेनिंग को लेना स्टार्ट कर दिया था लेकिन दूसरे लोगों से बिलकुली उलट जो अपने रेटायर्मेंट के दिनों में अराम करना पसंद करते हैं मीना ने अपना स्कूल खोल कर बच्चों को शिक्षा देना स्टार्ट कर दिया जहां देश विदेश से बहुत से स्टूडेंट आते हैं जो कि उनसे वहां कलिरी पेवट्ट्व सीखते हैं और जिन्हें वहां उनके शिष्य दादी कह कर बुलाते हैं लेकिन इस शिक्षा के बदले मीरा उनसे कोई पैसा नहीं लेती और ट्रेनिंग कम्प्लीट होने के बाद शिश्य अपनी मर्जी के अनुसार उन्हें गुरु दक्षिना देते हैं जिससे आगे बच्चों को शिक्षा दे सकें वीटो पीरा बजारी यह भीमकाय शरीर और बड़ी-बड़ी मसल वाला इंसान जो कि एक जर्मन बॉडीबिट है जो कि पेशे से एक एथलीट और एक एक्टर भी है जिसने फेमस टीवी सीरीज डॉग और बर्लीन में भी काम किया है यह जर्मन चैन्ट जिसने खुद को वरक आउट और डाइट रूटीन की तरह इतना डेडिकेट कर दिया है जो कि किसी भी बड़े बॉडीबिटर एक एक एहम चीज है जो कि इस वक्त सोशल मीडिया और यूट्यूब में कावी फेमस है जहां वे अपनी स्टेंड लोगों को दिखाते रहते हैं जिन से असल जिन्गी में भूल कर भी कोई नहीं बिरना चाहेगा किसी भी अच्छे फिजीक वाली इनसान को देखके आपके मन में हमेशा आता है कि मेरा सामना कभी भी इस इनसान से ना हो और ऐसा ही कुछ एवेजी को देखकर भी लोगों के मन में आता है जो कि किसी हतोड़े को गोली की स्पीड से गुमा देते हैं लेकिन खुश किसमती से इनसान किसी को नुकसान पहुचाने के बिजह लोगों की चान बचाता है एवेजी असल में एक बेलरूस में एक फायर फाइटर है जिन्होंने खुद को फिट बनाने के लिए वरकाउट के एक अलग लेवल तक पहुच चुके हैं जिन्हें इस दुनिया में अभी तक कोई टकर नहीं दे पाया एवेजी के नाम इस वक्त एक मिनट में रॉड पर सबस्यादा पुश अप करने का रिकॉर्ड है जिन्होंने फिशला 40 पुश अप का रिकॉर्ड तोड कर एक नट में 53 रॉड पुश अप करके रिकॉर्ड बना डाला था जो कि अकसर पार्क में कैलस्थेटिक वरकाउट करना पसंद रखते हैं मिन्डी एक मार्शल आर्ट चैंपियन है जिन्होंने चारव साल के हुल में ट्रिनिंग लेना स्टार्ट कर दिया था जिनके नाम इस वक्त दरजन से भी ज्यादा टाइटल है जो कि सब कुछ मुम्किन हो पाया है उनके कभी ना हार मानने वाले एडिट्यूट की वज़े से जो कि अपनी सफलता के लिए अपने कभी ना रुखने वाले एडिट्यूट को मानती हैं जो कि आगे चलकर एक्शन मूवीज में काम करना चाती हैं जो कि बच्पन से ब्रूस ली और सिल्वेस्टर स्टेलोन से काफी प्रवावी थी जो कि 2005 में हॉलिवूड शिफ्ट हो गई जहानोंने बहुत से सेलिब्रिटीज के साथ काम किया और उनके लिए एक्शन सीन भी डिजाइन किया जिनसे आप असल लाइफ में कभी भीड़ना नहीं चाहेंगे विद्द्द जामवाल विद्द्द जामवाल जो कि दुन्या की सबसे डेंजरस हाई स्किल्ड मार्शल आर्ट कलिरी प्रिटी की जानने वाले इंसान है जो कि दुन्या की टॉप फाइटर में से भी एक है विद्द्द ने अपनी ट्रेनिंग केरला में स्टार्ट की थी जिन्होंने वहाँ कलिरी प्रिटी की बारिकियों को वहाँ सीखा था जो कि अब बॉलिवूड में नहीं हॉलिवूड में भी अपने बहतरी इंस्टेंट के लिए जाने जाते हैं विद्द्द अक्सार इंटरनेट पर लोग को अपनी स्किल्स का जलवा दिखाते रहते हैं और विद्द्द बताते हैं बहुत से एमेचर फाटर जो कि सिर्फ किकिंग और बॉक्सिंग पर कॉंसेट्रेट करते हैं वह एक अच्छे मार्शल आटिस्ट नहीं बन सकते एक अच्छा मार्शल आटिस्ट बनने के लिए पेशन और बैलेंस को भी श्रीकना पड़ता है तब ही कोई अच्छा मार्शल आटिस्ट बन सकता है जेडी एंडरसन जेडी को लोग प्यार से आइसमेन भी बोलते हैं जो कि अपने सर पे बिना हेलमेट और बिना किसी सुरक्षा की बरफ की मोटी मोटी सिल्यों को तोड़ देते हैं ये किसी से भी ना डरने वाला इंसान जिससे कोई नहीं बिढ़ना चाहेगा जिनके नाम इस वक्छे वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है जो कि कुछ ऐसी चीज़ें कर देते हैं जो कि normal इंसान के लिए कर पाना नमुंकिन है इतना ही नए जेडि किसी फ्राइब बैन को किसी रोटी की तरह भी फोड़ कर देते हैं और किसी बेज्बॉल बैट को टूथपीथ की तरह तोड़ देते हैं इतनी सारी चीज़े करने की वज़े से बहुत से टीवी शोस जैसे अमेरिका गॉड टैलेंट और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना जलवा दिखा चुके हैं तो मुझे पूरी उमीद है वीडियो आपको पसंद आया हो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें